हेलो बच्चों, ये वीडियो बनाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हम दूसरों के मन की बात सुनते हैं, हमारे मन की बात कब सुनी जाएगी? और सबसे बड़ी वजह, सबसे बड़ी बात जो हमें ऊपर तक पहुंचानी चाहिए, क्या ये रोज़गार हमारी ज़रूरत है, हमारी मजबूरी है? नहीं, ये रोज़गार हमारा हक है और हक हम लेकर रहेंगे। हमें ये बात कहनी पड़ेगी और बहुत चिल्लाकर ज़ोर से कहनी पड़ेगी कि इस बार अगर हम मुखर होकर सब एक साथ जुड़कर ये बात ऊपर तक नहीं पहुंचाएँगे तो हमारी बात कभी नहीं सुनी जाएगी। और इसका कोई सही वक्त नहीं होता। यही वक्त है जब हमें ये बात उन तक पहुंचानी है, उनको बतानी है कि हाँ, हर रोज़ जो मतलब ये बात सच है, हर रोज़ जो एक बच्चा अपनी जान देता है या कितने बच्चे जान देते हैं, इसकी खबर हम तक पहुंचती ही नहीं। उनका क्या होता है जो हर साल फॉर्म भरते हैं, परीक्षा देते हैं, उनका नतीजा नहीं आता। या उनका क्या होता है जो अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद इंतज़ार करते हैं कि वैकेंसी आएगी, फॉर्म भरेंगे तो नौकरी लग जाएगी। उनका क्या जिनके पास इतने पैसे नहीं हैं कि वो अपना बिजनेस कर सकें। उनका क्या जिनके पास इतने पैसे नहीं हैं कि वो कोई ऐसा काम ढूंढ सकें जिसमें उनको दूसरे का सहारा लेने की ज़रूरत ना हो। जब उनके पास ये स्किल है कि वो पढ़ लिख सकते हैं, वो एग्ज़ाम क्रैक कर सकते हैं या वो परीक्षा देकर ऐसा स्थान प्राप्त कर सकते हैं जहाँ पर वो अपना नाम खुद बना सकते हैं, तो फिर क्यों, आखिर क्यों हम किसी और के झूठे वादों पर टिके रहें, झूठे वादों का इंतज़ार करते रहें कि हाँ रोज़गार हमें मिलना चाहिए। सरकारें आती हैं जाती हैं, हर सरकार यही बात बोलती है, कब तक हम इंतज़ार करते रहेंगे इस बात का, उनकी, उनके झूठे दिलासों का, कि जब वो कहते हैं रोज़गार सबसे बड़ी सीढ़ी है, सबसे पहले देश में रोज़गार मिलना चाहिए, क्या ये बातें सिर्फ बातें ही रह जाएंगी? क्या सरकारें सब झूठी हैं, हर कोई झूठा है, किसी पे भरोसा नहीं कर सकते? या तो साफ बता दिया जाए कि इस देश में रोज़गार नहीं दिया जाएगा, तो कम से कम जितने भी बच्चे हैं, जितने भी छात्र हैं, ये मिल करके एक फैसला ले लें कि फिर राजनीति भी इस देश में नहीं होगी। तो ये बहुत ज़रूरी हो चुका है। अगर ये फैसला आज नहीं लिया गया या ये बात उन तक आज नहीं पहुंचाई गई कि रोज़गार हमारी मजबूरी या ज़रूरत नहीं, हमारा हक है, तो कोई हमारी बात सुनने नहीं आएगा। याद रखना, कमज़ोर को हर कोई दबाता है, मगर हम कमज़ोर नहीं हैं। और ये बात सच है, हमें ये बात कहनी पड़ेगी, चिल्ला चिल्ला कर कहनी पड़ेगी, चाहे जहां ये बात कहनी हो, खुलकर कहेंगे कि रोज़गार हमारा हक है और हम लेकर रहेंगे। तो बच्चों, इस मैसेज को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाओ और सबको बताओ कि अब हम मजबूर नहीं हैं और मजबूर नहीं रहेंगे। जय हिंद।